Hey everyone, welcome to my channel my English book. और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Ben Jonson के लिखे हुए एक बहुत ही पॉपुलर कॉमेडी प्ले के मेन कैरेक्टर VOLPONE का Character Sketch. आप ही लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि आपको VOLPONE का Character Sketch चाहिए, सो मैं यहाँ पर लेकर आई हूँ आज आपके लिए VOLPONE का Character Sketch. इससे पहले मैंने और भी वीडियोस अपलोड किए हैं डिफरेंट कैरेक्टर्स के कैरेक्टर स्केचेस को लेकर के, उनका प्लेलिस्ट मैंने बनाया हुआ है और प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आपको देखना है तो आप वहां पर जाकर के देख सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया, VOLPONE एक बहुत ही पॉपुलर कॉमेडी प्ले है जिसको Ben Jonson ने लिखा है और इस प्ले की मेन थीम है greedy and lust. So VOLPONE जैसे इसका मेन कैरेक्टर है, प्रोटागोनिस्ट है, सो VOLPONE का यहाँ पर मैं Character Sketch आपके साथ अब डिस्कस करती हूँ। तो सबसे पहले आपको लिखना होता है इंट्रोडक्शन। मैंने एक वीडियो में आपको ये भी बताया था कि आप किस तरीके से Character Sketch लिख सकते हैं। अगर आपको कैरेक्टर के बारे में काफ़ी जानकारी है तो आप खुद से भी Character Sketch लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको हर कैरेक्टर का Character Sketch लिखना है और याद करना है। उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। सो, सबसे पहले जब बात आती है इंट्रोडक्शन की, then हमें लिखना है VOLPONE का introduction. So VOLPONE central figure है इस प्ले का, पूरी स्टोरी इसी के ऊपर बेस है। He begins the action by his plots and intrigues. Intrigues यानी कि षड्यंत्र। सो, जो VOLPONE है ये इसमें बहुत सारे इंट्रिग्यूज यानी कि षड्यंत्र रचता है, उन्हीं से ये प्ले शुरू होता है। बहुत सारी इसमें ट्रिक्स है जो VOLPONE खेलता है एक दूसरे को बेवकूफ़ बनाने के लिए, और वो एक कंज्यूमेंट एक्टर है, यानी कि एक पूरा मंझा हुआ एक्टर जो होता है आप वो बोल सकते हैं। अपने रोल को इतने पैशनेटली वो परफॉर्म करता है कि लगता ही नहीं है कि वो नाटक कर रहा है। जैसे कि आपने VOLPONE पढ़ा है, आपने देखा होगा VOLPONE तीन लोगों को बेवकूफ़ बनाता है इस बात को लेकर के कि वो मरने वाला है और अपनी सारी संपत्ति वो इन तीनों में से किसी एक को देगा, और इसमें उसका जो साथ देता है वो देता है मॉस्का। सो VOLPONE तीन साल तक मरने का नाटक करता है कि वो मरने वाला है, मरने वाला है। सो इतना बेहतरीन वो कैरेक्टर प्ले करता है कि कोई भी ये पता नहीं लगा पाता कि वो सिर्फ एक्टिंग कर रहा है। सो VOLPONE का जो नेम है इसका मतलब होता है the fox in Italian language. ये एक lustful, lecherous, greedy for pleasure character है, एनर्जेटिक कैरेक्टर भी है ये। हालांकि VOLPONE की उम्र काफ़ी ज़्यादा है, but still he is an energetic person. So I hope introduction का पोर्शन आपको क्लियर होगा। उसके बाद जो मैंने पॉइंट लिखा है that is a rare villain. Obviously VOLPONE को आप विलेन भी कहेंगे। VOLPONE is one of the two principals character who play the leading role in this comedy of intrigues. So VOLPONE को बिल्कुल भी फुर्सत नहीं है षड्यंत्र को रचने से।
सो VOLPONE एक ऐसा पर्सन है इसमें जो सबसे ज़्यादा षड्यंत्र रचता है, ठीक है। सो आपको इस कैरेक्टर में बार बार इंट्रीग्यूज वर्ड देखने को मिलेगा। सो VOLPONE वेनेटियन है, चाइल्डलेस है, इसकी शादी नहीं हुई है और फिर भी इसके पास इतनी सारी धन दौलत है। इवन ये अपने गोल्ड की पूजा तक करता है। जो इसके साथ हमेशा इस स्टोरी में रहता है उस कैरेक्टर का नाम भी आप देख लीजिए, उसका नाम है मॉस्का। इसके साथ और भी पर्सन रहते हैं इसके सर्वेंट्स, जिनके नाम मैंने यहाँ पर लिखे हैं Nano, Androgyno and Castrone. He is a rare villain. एक रेयर विलेन ये है, एन एक्सपर्ट इम्पोस्टर एंड अनसर्क्यूप्लस। इस वर्ड का मतलब होता है बेशर्म। ये बेशर्म भी है एंड वॉलपेट्री भी है। इट मीन्स इसके अंदर लस्ट भी है। परफेक्ट एक्टर ये है, a man of considerable wit. Considerable wit का मतलब होता है एक ऐसा पर्सन जो एकदम फट से जवाब दे दे, किसी भी सिचुएशन को हैंडल कर दे। तो ये सारे टैलेंट VOLPONE के अंदर है। सो नेक्स्ट पॉइंट जो मैंने लिखा है that is entertainment and fun lover. VOLPONE को एंटरटेनमेंट बहुत पसंद है, अपने एंटरटेनमेंट के लिए काफ़ी कुछ करता है। इवन अपने एंटरटेनमेंट के लिए ही ये तीन साल तक मरने का नाटक करता है और वोल्टेयर, कार्बेशियो एंड कार्विनो इन तीनों को बेवकूफ़ बनाता है, ठीक है। सो ये वाला भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप VOLPONE का Character Sketch लिखेंगे तो इस वाले पॉइंट को आप ज़रूर लिखिएगा। नेक्स्ट जो मैंने लिखा है that is an artist in roguery, यानी यानी कि एक दुष्ट आदमी, a wicked man. VOLPONE is a professional expert. Professional expert ये है, अपनी स्किल्स से ये काफ़ी खुश होता है, मतलब कि ये तीन लोगों का बेवकूफ़ बना रहा है तो इस चीज़ में इसको एंटरटेनमेंट आ रहा है, इसको मज़ा आ रहा है। तीन सालों तक ये उनका बेवकूफ़ बनाता है। The artist in him is even stronger than the wealth hunger. इसके अंदर का जो आर्टिस्ट है वो इसके वेल्थ हंगर से ज़्यादा स्ट्रोंग है। ये वर्ड वेल्थ है। He does not only cheat with professional cool, coolness for definite practical ends, but also takes great pleasure in the tricks he plays for his own sake and carries them out when he has everything to lose and nothing to gain. So इसका मतलब ये हुआ कि ये जो तीन सालों तक बेवकूफ़ बनाता है सबका, तो ये उस चीज़ को अपना एंजॉय भी बहुत करता है। अब मतलब इसको मज़ा आता है लोगों को बेवकूफ़ बनाने में। इसके अंदर ये खासियत तो है कि ये इतना अच्छा एक्टर है और जब ये अपने एक्टिंग से दूसरों को बेवकूफ़ बनाता है तो उस चीज़ को एंजॉय भी बहुत ज़्यादा करता है, ठीक है। और जब ये इन, इन तीनों को वोल्टेयर, कार्बेशियो एंड कार्विनो, इन तीनों को बेवकूफ़ बनाता है तो इसके अंदर एक ग्रीडीनेस भी है कि वो सब, वो तीनों जब भी इससे मिलने के लिए आते हैं तो इसके लिए अच्छे अच्छे तोहफे लेकर आते हैं, तो कहीं ना कहीं इसके अंदर उन तोहफों को पाने का लालच भी है। ये बात मैंने यहाँ पर लिखी हुई है, आप इसको रीड करिए। ओके, नेक्स्ट जो मैंने इसके लिए पॉइंट लिखा है that is his poetic quality. जब मैं VOLPONE पढ़ रही थी आई वाज कंप्लीटली सरप्राइज्ड कि VOLPONE के अंदर पोएटिक क्वालिटीज़ भी हैं।
कार्विनो की वाइफ सीलिया के लिए उसने कुछ पोएट्री लिखी है जो मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। जैसे कि मैं आपको कहती हूँ कि अगर आप कोई Character Sketch लिख रहे हैं और आपके पास उससे रिलेटेड कोट्स हैं तो आप उनको हमेशा इस तरीके से ब्लैक पेन से लिखिए, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा अट्रैक्टिव लुक देती हैं आपके आंसर को। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, his poetic quality. So next जो मैंने लिखा है अ परफेक्ट एक्टर, ये मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है, अदरवाइज हमने एक्टर के काफ़ी पॉइंट्स यहाँ पर डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपको इनमें से कोई डिफिकल्ट लगता है तो आप रिप्लेस कर सकते हैं उसको अ परफेक्ट एक्टर से। इस पॉइंट को आप लिख सकते हैं वो कितना अच्छा एक्टर है। सो लास्ट जो मैंने पॉइंट लिखा है, obviously it will be conclusion. Character sketch में लास्ट पॉइंट हमेशा कंक्लूजन का होता है। कंक्लूजन की जगह आप समिंग अप या फिर सम अप भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको बताना होता है आपके व्यूज़ कैरेक्टर को लेके क्या है। सो VOLPONE को लेकर के जो मेरे व्यूज़ थे वो मैंने यहाँ पर लिखे। अगर आपको कुछ और लगते हैं तो आप उनको लिख सकते हैं। I hope ये कैरेक्टर आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। अगर आपको किसी और कैरेक्टर का Character Sketch चाहिए then comment me into the comment section. And if you like this video please subscribe this channel, share this video.